प्रधान मंत्री जी, मानिया मंत्रीगन, डॉक्टर पीटी उशा, आज हमारे पैरिस ओलिम्पिक्स में भाग लेने वाले सारे एथलीट्स आपके साथ वारता करने के लिए आए हैं, सर से मार्ग दर्शन के अपिक्षा करते हैं, लगभग अंठानवे लोग ऑनलाइन जुड चल रही है, और आने वाले कुछ दिनों में आप सभी लोग पैरिस के लिए रवाना होंगे, मैं अनुरोद करती हूं सर से कि क्रिपया सबको मार्ग दर्शन करें, प्रोथसाहन करें, धन्यवाद सर. आप सबका स्वागत है, और जो साथी सब ऑनलाइन जुड़े हैं, उनका भी स्वागत है, साथी हो मैं आज तो ज्यादा समय नहीं लेता हूँ आपका, क्योंकि आप जाने के मूड में होंगे, और चीतने के मूड में होंगे, और मैं आपका जीत करके वापस होगे, तब स्वागत करने के मूड में हूँ, और इसलिए, वैसे मेरी कोशिश रहती हैं कि, खेल जगत से जुड़े हैं हमारे देश के जो सितारे हैं, उनसे मिलता रहूं, नई चीज़े जानता रहूं, उनके प्रयासों को समझता रहूं, और सरकार के नाते अगर व्यवस्ता में कुछ बढ़ाव लाना है, कुछ प्रयास बढ़ाने हैं, तो इस दिशा में कुछ काम करता रहूं, और मेरी कोशिश ये रहती हैं कि, सबसे डारेक इंट्रेक्शन करूं, तकि फर्स्ट रैन इंफ्रमिशन मिलती हैं, खेल का इस्व वो पेपर देने जाता है, एक्जाम के लिए, तो पूरे घर को ऐसा विश्वास देता है, कि बढ़ाव चिंता मत कीए, मैं रेंग लेकर कर आने वाला हूं, और जब उसको तो पता चल जाता है, एक्जामिशन में, क्या हो रहा है, क्या कर पाएगा, ठीक गया नहीं गया, पंखे की आवाइद बहुत आ रही थी, खिरकी खुली थी, तो मजा नहीं आ रहा था, टीचर बाहर बाहर मेरी तरफ देखते थे, तो आपने देखे होंगे ऐसे स्टूडेंस, उनके पास बहुत सारे बहाने होते हैं, और हमेशा वो परिस्तित्यों को दोस्त देते हैं, और ऐसे लोगों की कभी जीवन में प्रगति नहीं होती हैं, वो बहाने बजाने में मास्टर हो जाते हैं, लेकिन प्रगति नहीं कर पाते हैं, लेकिन मैंने देखा है कि मैं कई खिलाडियों को जानता हूं, वे कभी भी परिस्तित्यों को दोस्त नहीं देते हैं, कि हमेशे कहते हैं कि बोगल टेखनीक मिरे लिए नई थी वह जो करता था मैंने अंधार नहीं लगाए वह भी एक तरीका हो सकता है कि कहने का तापप्र है एक दोस्तों हम खेलने के लिए जा रहे हैं हम अपना बेस्ट पर्फॉर्मस के लिए जा रहे हैं लेकिन उलिम्पिक शीखने का भी बहुत बड़ा मैदान होता है अब तो एक तो मैं अपना खेल खेलू और टेलीफॉन करके सबको बताता रहा हूं देख्या जैसा रहा है वैसा रहा दूसरे होते हैं बागी हर खेल देखने जाते हैं अब फलाने देश कैसे खेल रहा है तितना देश कैसे खेल रहा है और वह चीजों को पूरी तरह अफसर करता है को कोशिस करता एप सॉप कर देखिए और आकर के अपने कोच को भी बता गए यह रहा है मैंने देखा उसने बड़ा कमाल कर दिया था लास्ट मुमेंट मुझे भी बताईए वो क्या चेकने थी कभी उस वीडियो को लेकर दर्सबार देखता है कि उसने कैसे उसको पलटा का तो इन्हें जो सीखने की वृत्ति से काम करता है उसके लिए सीखने के बहुत अवसर होते हैं जो शिकायत में जीना चाहता है उसके लिए भी अवसरों की कमी नहीं होती है दुनिया के सम्रद्ध सम्रुद्ध देश भी उत्तम से उत्तम सुविधाओं के साथ आए हुए लोग भी शायद शिकायत करते हुए नजर आएंगे और हमारे जैसे देश के लोग जाते हैं कई कठिनाईया होती है बहुत सी असुविधाओं होती है लेकिन दिल में उसके मन में रहता है मेरा देश तरगा जंडा और इसलिए वो कठिनाईयों को असुविधाओं को बिलकुल साइड बरता है वो अपने मिश्यकि लिए लग में आप भारत का नाम रोशन करके आएंगे तक पहली बार जा रहे हैं जिनको औलिंपिक में जाने का पहला मोका मिल रहा है ऐसे क्यों नब से बेटियों के से जदा है कलवानों के से जदा है नियर्वा अधर जो हाँ बताईए आपकुछ कहना चाहती हो ना जो पीछे हाँ बताईए अपना परीचे बता दीजिए और मैं रमिता जिंदल हूँ एर राइफल शूटिंग में मैं पहली बार ओलम्पिक्स में जा रहे हूँ तो I am very excited to go because Olympics में जाने का सपना तो स्टार्टिंग से था मेरा जब से स्पोर्च स्टार्ट किया है मैंने तो मुझे काफी excitement भी है और साथ में मोटिवेशन भी है काफी की देश के लिए मैं कुछ अच्छा करके आऊ वहाँ आपके ट्रेनिंग कहां कहां हुई है मैं हर्याना से हूँ बाट मैं ट्रेनिंग चिन नहीं में करती हूँ परिवार में भी और कोई खेल जगत से जुड़े हुए थे कि आप में ने अच्छा पर ना हरियाना में तो हर घर में खेलाडी मिलेगा और कौन कुछ बताएंगे अपना जो पहली बार जा रहे हैं बेटियां तो बहुत बता सकती हैं दीजे दीजे वो बोलेगी कुछ मेरा नाम रितिका है और मैं हरियाना रो तक से हूँ और मैं बहुत खुश हूँ मैं पहले बार जा रही हूँ एक्साइटमेंट भी बहुत है कि मैं अपना मेट पर परदशन दिखाऊंगी पूरी देश की नजर मुझ पर होगी और सभी लोग दूआ भी कर रहे हैं और मैं मैं अपना हंड्रे परसंद दोंगी स्वाबाश और भोलिए रहे हैं अब संकोच कर रहे हैं बोलना है आपको बाड़े में एंग्विट कह रही है मेरा नाम अंतीम पंगाड है और मैं 53 के जिम रैसलिंग करती हूँ मैं अभी 19 साल की हूँ और मैं ओलम्पिक खेलने जाओंगी बहुत खुशी है मुझे कि अभी तक ओलम्पिक में सिर्फ कुस्ती में एक मैडल आया लड़की का और वो भी ब्रोंज आया तो मैं चाहती हू कि कम उमर के कौन कौन है जिनकी ऐग 18 से कम है एक हाँ बताइए बता हाँ हाँ धिनिधी देसिंगू I'm 14 years old I'm from Kerala but I represent Karnataka generally I am really excited to go to the Olympics this year as being a part of team India it's a great honor and a great privilege that I got to be a part with such an amazing team this year I know that it's just the start of my journey and I know that there's a long, long way to go for me and for all of us over here I hope that we all make our country proud and I hope that we come back with great achievements and lifetime goals विश्वाल दबेस्ट अच्छा जो लोग तीन बार से जादा बार अलिम्पिक में गई हैसे कौन को है बहुर देन थ्री तामस जरा उन से सुनेंगे बार देन थ्री तामस पताईगे जर्खन वालों को तो छूट है कुछ भी बोलने की नमस्ते सर्व मेरा नाम दुपिका कुमारी है मैं आच्छे को रपिजन करते हूँ सिर्फ बहुत खुशी है और कि यह चौथा ओलम्पिक है मेरा और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और यह काफी एक्सपीरेंस है तो मैं उस एक्सपीरेंस को चाहूँगी कि उस एक्सपीरेंस को यूज करूँ और उसी जोश और उसी कॉन्फिडेंट के साथ रप्रिजन करूँ और अपना 200% दो अच्छा आप जो यहां नए खिलाडी पहली बार जा रहे हैं उनके लिए क्या संदेश देगी जो पहली बार जा रहे है इस टिम में सब मैं बोलूँगी कि डेफिनिटली कि एक्साइटमेंट बहुत ज़ादा होता है बट मैं उनको बोलूँगी कि उस चका चौन में वो ना घुसे जितना हो सके वो खुद पर फोकस करें और इंजॉइ करें पर पूरे फोकस के साथ पूरे सेल्फ कॉंफिडेंस के साथ और मैं यह बोलूँगी कि मैडल के मैडल चीतना है उसके पीछे न भागे वो पफॉर्म करें अच्छा परफॉर्म करें ताकि मैडल उनके पास है अब तीन बार आप हुआई पहली बार गई उस पर कुछ सीखा होगा कुछ आपने आकर के उसको प्रेक्टिस किया होगा दूसरी बार गई कुछ और शिखा होगा मैं जान सकता हूँ कि आपने ऐसा कौन सी चीजे नहीं एड़ोप की जिसके काण आपका कॉन्फरेंस भी बढ़ा है और आपको लगता है कि आप देश को कुछ दे पाओगे या ऐसा तो नहीं कि रूटिन जो प्रेक्टिस करते दी वही करते क्योंकि जादा तर मैंने देखा है जैसे मैं हूँ मैं योगा वगरे करने की आदी हूँ तो मैं समझ देता हूँ मेरे लिए लेकिन मैंने देखा है कि जो एक रिदम बन जाती है जाते ही जिससे शुरू करता हूँ वही से एकदम से शुरू हो जाता है फिर मैं थोड़ा कॉंसेश होगे करें आज ये दो छोड़ो दोज़ाई चीजे करूँ तो थोड़ा मुझे वैसा हरे का आदत हो जाती है कि अपनी जो पुरानी हैबिट है उसी प्रकार से एक करता रहता है और उसको लगता है मैंने कर लिया आपकी स्थिति क्या है जो पुरानी अच्छी आदत है उसको कंटीनीव करते हैं और जैसे लास्ट टाइम कोई भी मैच से अगर हम हाड़ते हैं तो उससे सीखते हैं और प्रक्टिस में आके वो गलती ना करें उसको हम हर दिन रिपीड करतें ताकि वो हमारे आदत में उतर आए जो अच्छी कि बुरियादत लग जाती है बट हम खुद को बात करते हैं खुद से और रिमाइंड कराते हैं कि यह चीजें हमको कैसे कंवोर्ट करनी है अच्छी चीजों में और कौन है जो तीन बार जाकर के आए है नमस्ते सर्थ में पुवम मैमार अथलेटिक से हूं 2008 में जब में ओलम् 2002 के बाद हम लोग फाइनल में नहीं आया तो इस ताइम वी वांट टो क्रेट नाशल रेकॉर्ड एंड कम इंट फाइनल सर्थ में तो अच्छा लगेगा सब खिलाडियों को कौन बताना चाहता है हाथ उपर करगे शुरू कर दीजिए नमस्कार सर नमस्ते मैं पीवी सिदू सर मेरा अभी तर्ड ओलम्पिक्स में जा रही हूं सर तो फर्स ओलम्पिक्स में 2016 में इसलवर लेके आय थी और 2020 टोक्यो में ब्रॉंज लेके आय थी तो इस बार I hope I change the color sir and I hope I come back with a medal obviously अभी बहुत experience है जा रही हूं but definitely it's not going to be easy but I will try my best and hoping for another medal sir यह जो नए खिलाडी आ रहा है उनके लिए क्या कहोगी but firstly मैं बस यह कहती हूं की I wish them all the very best बहुत लोग यह सोचते की ओलम्पिक्स है कैसा केलना और प्रजर भी बहुत रहते है और कुछ-कुछ लोगं को यह रहते है की वो excitement रहते है की you know it's our first Olympics and we want to go to the Olympics but I just want to say that you know it is like any other tournament it's just that हम फोकस करना है और we have to have that belief in ourselves that we can do it and definitely sab लोग hard work कर रहे है तो I wish them that they give their 100% not think that it is some different tournament and it is going to be hard but I just want to tell them that it is like any other tournament and I want them to give their 100% thank you sir thank you thank you और कौन कोई है जो बाहर से बात करना चाहेंगे नमस्ते जी प्यंका गोश्वामी नमस्ते जी तुमारे बालकृष्ण कहां है जी जी पास ही है यहीं पे स्यूजर लैंड में तो इस बार भी बाल किसना को लेके जा रही हो ना हां जी sir Olympics उनका भी दूसरा Olympics है सबसे पहले तुसर आपको पधाईयो कि आप तीसरी वार परधात मंत्री बने हैं और हमें सभी खिलाडियों को आप से दुवारा से बात करने का और पिलने का मुता मुता है और जैसा कि दूसरा Olympics है और मैं टीन महीने से उस्ट्रेलिया में टेनिंग कर रही ती सरकार की तरफ से और अभी स्विजर लैंड में टेनिंग कर रही हो टॉप्स की तरफ से तो काफी सपोर्ट मिल रहा हमें गोवर्मेंट की तरफ से कि हम दूसरे देश में जाके अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आई होप कि सभी प्लेयर्स Olympics में अपना बैस्ट देंगे और अच्छा रिजर्ट देंगे और ज्यादे से जादा मैडल जी अज़ा आपके शिकायत रहती थी कि तुम्हारा खेल ऐसा को देखने वाला नहीं होता है तुम्हां प्रैक्टिस कर र देखो हर खिलाडी के लिए अपने हैं तो अमारे देश में भी बहुत लोग भी खेल को देख रहे हैं और कापी पढ़ावाद मिल रहा है यहां सब बैठ के देख रहे हैं तो और मोटिवेशना आता है कि अच्छा करना है चल यह बहुत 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 बसाई आपको और मैं निखद बोल रही हूं सर मैं बॉक्सिंग में फिफ्टी कैटेगरी में इंडिया को रिप्रेजन करने जा रही ओलंपिक्स में और यह मेरा पहला ओलंपिक्स है और मैं बहुत एक्साइटेड हूं अपने आपको फोकस रख रही हूं क्योंकि पूरे देश वासियों का मेर उपर एक्सपेक्टेशन्स है तो मैं उनकी उमीदों पर खड़े उतरना चाहती हूं और अपने देश का नाम रोशन करके वापस लोटना चाहूं बहुत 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 सुप कामना है निरत कुछ कह रहे थे नमस्ते बिया नमस्ते बीया कैसे हो सर मैं बैसा ही हूं तेरा चूर्मने अभी तक आया नहीं पिछली बार दिल्दी में चिन्नी वाला चूर्मन था आपको हर्याणा का बेड़वाला तेरा हाथ का चूर्मना खाड़ा है फका सर बताइगे विद्कुल सर हम भी बाहर हैं जर्मनी में और ट्रेनिंग बहुत अच्छी चल रही है इस बार मैं काफी कम कंपेटिशन खेल ला हूं क्योंकि बीच बीच में मुझे एक इंजरी हो रही है पर अभी काफी बैटर है भी कुछ दिन पहले मैं फिल्लैंड में कंपेटिशन खेल चाहल में आता है मैं सब भी एथलेट्स को भी बोलना चाहूंगा कि चार साल में मौका मिलता है और अपने अंदर घुशके उस चीज को निकाले कि क्या वो चीज है जिससे हम अपना बैश्ट दे सकते हैं क्योंकि मेरा टोक्यो मेरा पहला ओलम्पिक्स था और पहले कि वैसे खेल लें किसी से डरने की घबराने की जरूत नहीं क्योंकि वह इंसान है कई बार हम फो लगता है कि चाहिए ज्यादा स्ट्रॉंग है या फिर यूएस के अथलेट या दूसरी कंट्रीज के जादा स्ट्रॉंग है लेकिन भई है कि अगर हम खुद को पहचानलने क कि हां हम इतनी मैनत कर रहे हैं अपने घर बार को छोड़ के तिनी दूर हैं तो कुछ भी पॉसिबल है जी चलिए बहुत बढ़िया टीप दिये हैं सबको मैं आपका धन्यवाद करता हूं और आपको सुब काम नहीं देता हूं आपको स्वास अच्छा रहे हैं एक महने में जानने को मिलता है उसकी एक एहमियत होती है जैसे आपको बताया गया वहां के ताम जाम में डूब बज जाना खो मत जाना ये बहुत सही है जी अधरवाई हमारे लिए वो उसी का प्रभाव इतना होता है कि हम शायद अपनी चीज को फोकस नहीं कर पाते हैं दूसरा परमा लेकिन हम पक micron के चलें हम कद का खेल नहीं है यहां कौशल्य का खेल आपकी टलेंट का खेल है सामने वाने का शरीर हमसे दो फिट उचा है चोड़ा है इसकी परभा मत किजिए आपको अपनी टालेंट पर भरोसा होना चाहिए और फिर सामदे कितना ही शरीर मोटा हो बड़ा तगना हो दिखने में बड़ा शांदार हो तो जीती जाएगा या मानने का खार्म नहीं होता है अपने पात जो कौशल है अपने पात जो टालेंट है उस पर ही हमारा फोकस होना चाहिए और वो ही हमें परिणाम देता है आपने देखा होगा जिए बहुत सारे लोग बहुत कुछ आता है उनको लेकर एग्जामिनिशन के समय गड़़ हो जाती है उनको लगता है याद नहीं आता है फिर सोचता है कुछ को रिलेट करता है और उसका मूल कारण उसका एग्जाम पर ध्यान कम होता है उसका मूल कारण होता है कि अगर मैं अच्छा नहीं करूँगा तो घर वाले क्या कहेंगे अगर मैं मार्श कमला है तो क्या उसी प्रेशन में आता है आप चिंता छोड़ दीजे दोस्तों आप खेली अच्छा बस अरे मेडल आते भी है नहीं भी आते क्या है यह प्रेशर कभी मत रखिए हाँ अपना हंडेट परसंट बेस देना है यह मिजाज अपना होना चाहिए और उसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए दूसरा आप लोग जानते होंगे आपको साइट बर यह आपके कोची हैं वह सब यह आपकी जो साइकलों जबर जोव ट्रीट करते हैं वो भी आपको समझाते नींतने खेल जगत में रक्रैंट का जितना महत्व है consistency का जितना महत्व है उतना ही महत्व निंद का है और कभी-कभी तो कल सुबे मैच होने वाला अज रात को निंदी नहीं आ रही है और शायद कोई और चीज हमें जितना नुक्षान नहीं करती है उससे ज्यादा निंद का अभाव नुक्षान करती है और आपको आफसे रहोगा कि एक ऐसा प्रधानमत्री जो हमको सोने के लिए कह रहा है लेकिन मैं आपसे आगरे से कहूंगा अच्छी निंद बहुत जरूरी है खेल जगत के लिए किसी भी जीमन के हर चीज के लिए और आजकल तो मेडिकल साइंस भी निंद पर बहुत बल दे रहा है कि आपकी निंद कितने समय की हैं कितनी साउंड स्लीप हैं इसका बड़ा महत्म माना जाता है और निया मेडिकल साइंस में इस चीजों को बड़ा स्विकार किया जा रहा है और इसलिए कितना ही एक्साइटमेंट क्यों न हो जी आप निंद पक्टी करके बैसा आप लोग महनत इतनी करते हैं कि आपको निंद आना बहुत स्वाभाविक होता है क्योंकि आप गहरी निंद में चल जाएको इतनी महनत करते हैं शरीर से लेकिन शरीर की महनत वाली निंद एक मात है और सभी चिंताओं से मुक्त सोना या लग्षीच है और इसलिए मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप निंद के समद में जरावी कॉम्प्रमेरिय और जाए थोड़े दिन पहले इसलिए भेजते हैं कि थोड़ा आप महाँ पर जेट लेक में गेरे समस्याओं से बच जाए वहाँ थोड़ा कमफर्ट फील करें और उसके बाद आप खेल के बैदावन में उतरे तो आप वो सुविधा रहे इसलिए एक व्यवस्ता सरकार करती है खेलाडियों की सुविधा के लिए इस बार भी कुछ नई-नई चीजे करने का प्रयास किया है लेकिन फिर भी मैं कहिज नहीं सकता हूं कि हर एक को सब कुछ वहाँ सुविधा जनक हो गई के नहीं होगा लेकिन कोशिस की है इन दिनों हम वहां के जो भारतिय समुदा है उनको भी जर एक्टिवेट करते हैं उनको मोबिलाइज करते हैं जरा आप भी हमारे खेलाडियों के साथ जरा जुडिया कुछ डिसिप्लिन रहती है इसलिए उतने तो निकट नहीं रह सकते हैं लेकिन फिर भी वो खायाल रखते हैं चिंता करते हैं जिसका खेल पूरा हो जाता है उसकी तो भार पूर चिंता करते हैं लेकिन हम कोशिश करते हैं कि एक प्रकार से आप लोग को अगले कमफर्ट रहें असुविदाना हो और आप लोग अच्छा परणाम लेकर क्या हैं मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत शुब कामना है और मैं आप लोग को फिर से एक बार इंतजार करूंगा जब आप 11 अगस्त को तो सारा खेल पूरा होगा आप में से लोग जल्दी जाएंगे जल्दी आएंगे तो करम रहता है लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि 15 अगस्त को एक बार लाल कीले पर जब कारकम होता है तो आप लोग भी उसमें उपस्तित रहें तकि देश देखे का को यहां समारे ऑलिम्पिक खेलने के लिए जो गए थे क्योंकि ऑलिम्पिक खेलने जाना ये भी बहुत बड़ी बात होती है खेल में क्या करके आते हैं वो तो उसमें चार चान लगा देता है लेकिन देश के अंदर इतना सारा खेल जिकत के लोगों का होने के बाद आप मैंसे खेलो इंडिया से निकल करके खेलाडी बने ऐसे कितने हैं अच्छा ये भी काफी लोग है तो आपको कैसा कॉन सा खेल रहा किया बता जीजिए रहा है हेलो सर्व मैं सिफ्त हूं और मैं शूटिंग करती हूं तो खेलो इंडिया ने मुझे काफी हल्प की है क्योंकि देली में ट्रेनिंग करके और उस कीम में आके जो भी मेरा रिजल्ट आया तो खेलो इंडिया कारणी आया चलिए अच्छे शुरू आथ है खान जी आफ क्या नाम मनु बाकर है मैं शूटिंग में ही अभी दूसरा ओलंपिक मेरी इंडिया को रिप्रेसंट करूंगी दोजार अठार में जो फर्स एडिशन था खेलो इंडिया स्कूल गेंस का उसमें मैंने नाशनल रिकॉर्ड के साथ गोल मेंडल जीता था और वह और इंडिया के लिए खेलना है और खेलो इंडिया एक ऐसा प्लाटफॉर्म था जो बहुत सारे लोगों को उसने एक मार्क दर्शन दिया है और I think वहां से काफी सारे आथलीट्स ऐसे हैं जो आज मैं अपनी टीम में देखती हूं मेरे साथ भी खेलते हैं और मेंसे जूनि पारी की छोटी-छोटी समस्याएं होती है वो उनका हल निकाल देते हैं तो I think बहुत मेजर रोल प्ले किया है मेरे लिए तो खेलो इंडिया ने और टॉप्स ने तो जी सर जो आज मैं यहां हूं मैं उसके काफी हद तक उसका सहारा रहा है जी शुक्रिया साथ चलिए कुछ कहना चाहते हैं अपने हिसाब से कुछ बात होताना चाहते हैं हाँ हाँ है कि मैं हर्मन प्रीज सेंग हूं होकी टीम से तो लास्ट टाइम जो हमने अलंपिक में ब्रॉंज मैडल जीता था 41 जीस के बाद तो बहुत हमारे लिए प्राउड मोमिट थी हैं क्योंकि होकी की जो हिस्ट्री है वो बहुत बड़ी रही है इस बार कोशिश बहुत अच्छी चल रही है और फिसिल्टी की बात करूं सब दिख रहे हैं है आपके टो ली तो फिसिल्टी सारा हम बैंगलर साही में रहते हैं तो वान अव दे बेस्ट फिसिल्टी समें मिल रही हैं जैसे अपने recovery के बारे में बोला, sleep के बारे में बोला और वहाँ पे जो हमरा recovery का है food से लेकर सारा कुछ सार बहुत अच्छा मिल रहा है हमें और इस बार भी हम पुरी अपनी मेनत कर रहे हैं और टीम हमरी जो है बहुत strong है तो उमीद करते हैं सार इस बार और पैतर करें और देश के लिए मैटल लेकर हैं सर शायद किसी एक खेल पर सबसे ज़्यादा देश का प्रेसर है तो होकी पर होता है क्योंकि देश के सब लोग मानते हैं यह तो हमारा खेल है हम कैसे पीछे जाए गए सबसे ज़्यादा प्रेसर रहता है वोकी के खेलाडियों का क्योंकि देश का हर बच्चा-बच्चा हमानता है यह तो हमारा खेल है यह हम कैसे हार सकते हैं बाटियों मैं तो कहते हैं हाँ भी चलो हमारे लोगको लोग कि निकाल रहे हैं कि होकी कि विशे में कॉप्रबै नहीं करते हैं और इसलिए मेहनत भी ज्यादा करने बढ़ती है लेकि मेरी सुप्रावना है मुझे आप पक्का करके लाओगे मुझे पुरा भरोसा है जी चलिए भाग मैं आपसे यही कहूंगा कि ये देश के लिए कुछ क बुजलने का एक अवसर होता है आपने अपनी तपस्या से इस्थान तक पहुंचे हैं अब आपके लिए अवसर हैं देश को कुछ देने का और देश को देने के लिए खुद का बेस्ट खेल के मैदान में देना पड़ता है जो खेल के मैदान में खुद का बेस्ट देता है वो देश के लिए गवरों लेकर करके आता है और मुझे पक्का विश्वास है कि हमारे सभी साथ इस बार पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ करके आएंगे इस बार भारत की कोशिश आए कि हम 2036 में ओलेम्पिक को कि मैजवानी हमारे देश में करे उससे भी एक बड़ा माहौल बनता है तो हमारे देशाने हम प्रयास कर रहे हैं और हो सकता है शायद अभी तैयारिया इंफ्रास्रेक्टर के लिए जो चाहिए उस पर काम काती चल रहा है जो भी एक्स्पर्ट लोग है उस पर काम कर रहे है आप लोग भी अगर खेल के बाद खेल के पहले तो मैं नहीं कहूँगा वहाँ व्यवस्था है क्या इस पर फ्रांस में अलग अलग शहरों में ऑलिम्पिक हो रहा है और एक तो पूरा बहुत दूर एक आइलेंड पे हो रहा है तो एक अलग प्रकार का ही वहाँ माहल रहेगा लेकिन फिर भी वहाँ की व्यवस्थाओं में अगर आपकी रूची हो उसको अबजर करें उसको अगर नोट करें क्योंकि खिलाडियों से इंपुट मिलता है तो जब हम 2036 की तयारी करेंगे वह इंपुट बहुत काम आएगा कि वह यह था वहाँ वह वह था वहाँ इस चीज की कमी थी वहाँ उस चीज की कमी थी तो ऐसी चीजे भी अगर आप अबजर करके आएंगे तो 2036 के लिए हमें जो करना है उसमें हमें बहुत सुविधा मिलेगी तो मेरी तरब से आप सब को बहुत-बहुत सुवकाम ना है धन्यवाद